एक प्रश्न है कि श्री कृष्ण का प्रेम कैसे मिलेगा? तो शास्त्रों वेदों में लिखा है कि वो तो हरि गुरु की कृपा से ही मिलता है, कृपा साध्य है, साधन साध्य नहीं है। क्योंकि हम कोई भी साधना करेंगे, जप तप व्रत पूजा पाठ सब प्राकृत अंगों से करेंगे, जिसमें प्रमुख है मन। मन माया से बना है, इसलिए हमारी जो भी साधना होगी वो सब मायिक होगी। हमारा मन भगवान का स्वरूप ही नहीं सोच सकता, ध्यान कैसे करेगा? आप लोग ध्यान करते होंगे तो भगवान का ध्यान तो आप कर नहीं सकते, क्योंकि वो तो दिव्य है। आपका मन तो संसार में कोई सुंदर लड़का पसंद होगा तो आप वैसे ही बना लेंगे श्री कृष्ण को। कोई सुंदर लड़की पसंद होगी आपके मन को तो वैसे ही राधा रानी को बना लेंगे। लेकिन Radha Krishna कैसे थे ये तो आप प्राकृत मन से बना ही नहीं सकते। अगर वो सामने आकर खड़े हो जाएं तब भी नहीं बना सकते। अरे अनंत बार आपने श्री कृष्ण को, राधा रानी को देखा है साक्षात। अभी पांच हजार वर्ष पहले आए थे, सवा सौ वर्ष रहे थे। राम तो ग्यारह हजार वर्ष रहे, आप भी थे। जीवात्मा तो नित्य है, भगवान की भांति।
इसलिए जब जब भगवान आते हैं, हम लोग भी होते हैं और उनको देखते हैं। लेकिन जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। अपनी अपनी भावना के अनुसार लोग अवतार काल में भगवान को देखते हैं। वास्तविक रूप से तो वे देखते हैं जिनकी माइक आंख ना हो। अरे तो बिना माइक आंख आंख कैसे बनेगी? सबकी माइक आंख होगी? नहीं। जिसको भगवान दिव्य आंख दे देते हैं वो उनको देख सकता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा रामायण में, धनुष यज्ञ में हम सब लोग थे, लेकिन केवल भक्तों ने देखा, जनक ने देखा ये ब्रह्म है, और राक्षसों ने देखा इसके हजार भुजा है रे, इसके एक करोड़ आंख है, और डर गए सब। बहुमुख कर पद लोचन शीशा। संसार में हम किसी को भी देखेंगे तो या तो अच्छा लगेगा, या तो खराब लगेगा, और या तो कॉमन लगेगा। बस किसी के दस सिर बीस सिर तो हम नहीं देख सकते, हजार पैर दो हजार आंख, ऐसा तो हम किसी को नहीं देख सकते। पागल भले ही कोई ऐसा बोले, लेकिन राम को कृष्ण को देखने वाले ऐसे लोग थे, राक्षस, जो एक कहे ए, इसके दो हजार आंख है, दूसरा कहे गधा गिनना भी आता है, चार हजार है। ये राक्षस लोग आपस में ऐसे बोलते थे।
लेकिन केवल महापुरुष लोगों ने देखा, ये आनंद कंद है। तो भगवान का रूप ध्यान कौन करेगा? केवल भगवान। या यूँ कह दो कि भगवान की आँख, भगवान का मन भगवान को देख सकता है। भगवान की बुद्धि भगवान को जान सकती है। अर्थात दिव्य के लिए दिव्य मैटर चाहिए। हमारे आँख, कान, नाक सब इंद्रियाँ दिव्य हो जाएँ तो हम भगवान को प्राप्त कर सकते हैं, ग्रहण कर सकते हैं। इसलिए उनका प्रेम भी दिव्य है, जिसके बस में रहते हैं भगवान। बेपढ़ी लिखी गोपियों ने भगवान को गुलाम बना लिया। जो आत्मा राम था वो गोपी राम हो गया। अपढ़ गंवार बेपढ़ी लिखी गोपियों के पीछे पीछे घूम रहा, जो समाधि में नहीं जाता ब्रह्मा शंकर के, वो प्रेम अलौकिक होता है जो गोपियों के पास था। वो बेपढ़ी लिखी की एक्टिंग थी उनकी। वो तो सबसे थर्ड क्लास की जो गोपियाँ थी, वो वेद की ऋचाएँ थी। और असली गोपियाँ तो गोलोक से आई थी, निष्काम प्रेम करने वाली। उनके पास दिव्य प्रेम था जिसके इशारे पर भगवान नाचते थे। इसलिए वो प्रेम हम कर नहीं सकते, कोई जीव नहीं कर सकता। अर्थात वो कृपा साध्य है। वो प्रेम भगवान और गुरु, यानी जो भगवान को प्राप्त कर चुका हो, ये देते हैं। देते हैं तब मिलता है। लेकिन शास्त्र वेद तो कहते हैं कि भक्ति से ही भगवान मिलते हैं।
ये दो विरोधी बातें हैं। तो कृपा से मिलता है प्रेम कि साधना से मिलता है? अगर कृपा से मिलता है तो हम लोगों को क्यों नहीं मिला? ये गोपियों को क्यों मिल गया? और अगर साधना से मिलता है तो फिर ये क्यों कहा जा रहा है कि कृपा से मिलता है? और साधना से मिलता है ये बात तो समझ में नहीं आती, लॉजिक से भी नहीं सिद्ध होता कि हम भगवान का ध्यान कर लेंगे और भगवान का प्रेम प्राप्त कर लेंगे अपने बल पर। हाँ, बड़े बड़े काम कर सकते हैं। ऋषियों ने, मुनियों ने बड़े बड़े काम किए, यहाँ तक कि एक विश्वामित्र हुए हैं, उन्होंने नया स्वर्ग बना दिया। वशिष्ठ में और विश्वामित्र में होड़ हो गई। देखो, इतने बड़े स्वर्ग बनाने की शक्ति रखने वाले भी लड़ रहे हैं। ये माया इतनी बलवान है। विश्वामित्र बार बार वशिष्ठ से लड़ने गए और हार गए, हर बार। तब उन्होंने सोचा कि वशिष्ठ की हत्या कर देनी चाहिए, मर्डर। अब शक्ति से नहीं जीतेंगे, फ़िज़िकल शक्ति से मर्डर करेंगे। तो फरसा लेकर उनके आश्रम के पीछे बैठ गए, सो जाए तो इसका मर्डर कर दे। तो वशिष्ठ और उनकी श्रीमती अरुंधति जब सोने लगे रात को बारह बजे, तो अरुंधति ने पूछा कि पति देव, इस समय दुनिया में सबसे बड़ा तपस्वी कौन है? उन्होंने कहा, सबसे बड़ा तपस्वी तो विश्वामित्र है, लेकिन <laughs> तो भक्ति नहीं करता, तपस्या का बल है उसके पास, इसलिए उसकी माया नहीं गई, इसलिए वो हमसे लड़ने आता है बार बार। द्वेष नहीं गया उसके अंतःकरण से। ये द्वेष तो तब जाए जब माया जाए, तो तपश्चर्या से माया नहीं जाती। पावर मिलती है बड़ी बड़ी, वो माइक स्वर्गीय, भगवान संबंधी नहीं। तो ये सुन लिया विश्वामित्र ने कि ये मियाँ बीवी में क्या बात हो रही है। तो उन्होंने कहा, मैं जिसका विरोध कर रहा हूँ वो मेरी तारीफ़ कर रहा है अपनी श्रीमती से, धिक्कार है मुझे। तो उन्होंने खटखटाया दरवाज़ा। वशिष्ठ ने पूछा, कौन है? ने कहा, मैं विश्वामित्र हूँ। उन्होंने कहा, अरे फिर आ गया लड़ने? तो उन्होंने कहा, नहीं, मैं शरणागत होने आया हूँ, क्षमा मांगने आया हूँ। तो खोल दिया, सामने आए, देखा फरसा लिए, तो फरसा चरणों में रख दिया। कहन, हमने बहुत अपराध किया आपके प्रति, अब तक मेरा इतना पतन होता रहा, अब मुझे क्षमा कर दीजिए। तो ये क्षत्रिय थे विश्वामित्र। तो उन्होंने कहा, जाओ, क्षमा किया और तुमको ब्राह्मण बना दिया इसी जन्म में बिना मरे। एक एग्जाम्पल है विश्वामित्र की। तो उन विश्वामित्र को एक बार एक त्रिशंकु राजा थे, उन्होंने बड़ी सेवा की विश्वामित्र की, और अंत में विश्वामित्र ने कहा, मांगो, क्या मांगते हो? तो उन्होंने कहा, हमको स्वर्ग दिखा दो। तो उन्होंने कहा, भाई स्वर्ग तो मरने के बाद जाते हैं धर्म करने वाले, ऐसे कैसे दिखा दें तुमको? उन्होंने कहा, वो तो हम भी जानते हैं, लेकिन हमको तो आप तपस्या के बल से स्वर्ग दिखा दीजिए। तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये सब मैं नहीं कर सकता, वशिष्ठ के पास जाओ, वो भेज देंगे। वशिष्ठ के पास गए, तो उन्होंने कहा, ये सब कानून के खिलाफ है, इन्हें करेंगे हम। तो वशिष्ठ को बिना बताए वशिष्ठ के लड़कों के पास गए वो तप करते रह रहे थे, वहाँ जा पहुँचे और उनसे कहा कि हम स्वर्ग जाना चाहते हैं, विश्वामित्र ने भेजा है। तो उन्होंने कहा अच्छा मैं पिताजी से पूछ लूं, फिर मैं तुमको भेज देता हूं। तो बच्चे उनके जो थे वो आए वशिष्ठ के पास और कहा पिताजी ऐसे ऐसे आए हैं एक। तो उन्होंने कहा अरे उसको हमने रोक दिया था, फिर गया तुम्हारे पास वो। तो चला गए वो त्रिशंकु विश्वामित्र के पास कि न वशिष्ठ हमको भेजते हैं और न उनके लड़के। तो उनने कहा अच्छा मैं भेजता हूं। तो अपनी तपस्या की पावर लगाया और स्वर्ग की ओर भेजा देह सहित। तो वशिष्ठ ने कहा हमारी आज्ञा के खिलाफ ये राजा नाटक कर रहा है, तो उन्होंने रोक दिया, स्वर्ग न जाए, तो पृथ्वी पर गिरा। तो फिर विश्वामित्र भेजा ऊपर को और कहा तू चल, और वशिष्ठ ने रोक दिया। तो अब वो न नीचे और न स्वर्ग, बीच में अटक गया इन दोनों की लड़ाई में। तो उनने कहा वह ठहर, मैं स्वर्ग बना देता हूं तेरे लिए। तो विश्वामित्र ने स्वर्ग बना दिया त्रिशंकु के लिए नया। इतनी शक्ति होती है तपस्या में, लेकिन माया नहीं जा सकती। <laughs> माया तो भगवान की कृपा से जाएगी, उसके लिए साधना करनी होगी। तो कृपा साध्य भी कहते हैं आप और साधन साध्य भी कहते हैं आप। ये गड़बड़ है, क्या है, गोलमाल है, आ, कुछ है, फिर बताएंगे।